Good morning students, welcome in English Reader class. Today we start lesson number 7, Thousand Pieces of Gold. This is a play, it is divided in 3 scenes. Let's enjoy this interesting play. बच्चों ये एक play है, यानि की एक नाटक है, जो की तीन scenes में बटा हुआ है. आईए हम इसके बारे में पढ़ते हैं. Long, long ago, Harun al-Rashid, the Khalip of Egypt, had Abu Hassan, his favorite in his court. Nuzhat was Abu Hassan's wife. She was the favorite of the princess. बहुत समय परानी बात है. Egypt यानि मस्र के खलीब थे, जिनका नाम Harun al-Rashid था. उनके कोट में, यानि की उनके राज्ये में, उनके सबसे ज़्यादा पसंदिदा जो थे, वो थे, अबुहसन, Nuzhat, अबुहसन की पत्नी थी, और वे, खलीब की पत्नी, यानि की महारानी की favorite हुआ करती थी. Now we start scene 1. अबुहसन and his wife are in the house. It is breakfast time. अबुहसन, Nuzhat, bring me breakfast at once. I have to go to the court of Khalil. Nuzhat lays the breakfast. बच्चो scene 1 है, जिसमें अबुहसन और उनकी wife अपने घर में है, सुभा के नाश्टे का टाइम है. अबुहसन, Nuzhat, से कहते हैं कि मुझे जल्दी से नाश्टा दो, मुझे खलीब के कोट में, राज्य में पेश होना है. Nuzhat, उन्हें जल्दी से नाश्टा देती हैं. Nuzhat, उन्हें जल्दी से कहते हैं, ये कोई खाने की चीज है, इसे तो कुटे भी ना खाएं. Nuzhat, कहते हैं कि घर में अच्छा नाश्टा बराने के लिए कुछ भी नहीं है. Nuzhat, उन्हें जल्दी से कहते हैं कि ये मेरे लिए बहुत शरम की बात है. लोग कहते हैं कि अबू हसन, खलीव का सबसे पसंदिदा इंसान हैं और हम यहां पर भूके मर रहे हैं. Nuzhat, कहते हैं कि ऐसा तो होना ही था, जब भी हमारे पास पैसा होता है, तब तुम अपने धेर सारे मित्रों को, दोस्तों को घर पर लेकर आते हो. अबू हसन, कहते हैं कि मेरे दोस्तों को तुम कुछ मत कहो. तो Nuzhat, कहते हैं कि मैं किसी को कुछ भी नहीं कह रही हूँ, ये तो एक सच्चाई है. अबू हसन, कहते हैं कि मैं क्या खलीब के पास जाओ और उससे कुछ पैसे उधार मांग लूँ. नुज़त कहते हैं कि जो उन्होंने हमें सोना दिया था, वो हमारे लिए 10 साल के लिए काफी था, लेकिन सब तुमने बरबाद कर दिया. ये सुनने के बाद अबू हसन कहते हैं कि मैंने पैसा बरबाद नहीं किया है, हम उस पैसे से बहुत खुछ रह रहे थे और साथ मिलकर अपने दोस्तों के साथ खाना बाटते थे. अबू हसन कहते हैं कि हम उन्हें अपने लिए बुलाते थे, उन्होंने बदले में कुछ भी नहीं मांगा. तो नुज़त कहती हैं कि हमारे घर में भीड इखटा तब तक होती थी जब तक हमारे पास पैसे थे और जब हमारे पास पैसे खतम हो गए तो कोई भी घर में नहीं दिखता है. अबू हसन, people are like that. नुज़त, how will we ask the khalif for money? अबू हसन, listen, I'll pretend to be ill and you will go to the khalif. नुज़त, how can a woman go directly to the khalif? अबू हसन, the khalif meets everyone when you go to the princess. नुज़त, will it be enough for a few months, your friends? अबू हसन, my dear, I have a new idea. I'll pretend to be dead. You go to the princess and beg some money for my funeral. नुज़त, covering his mouth with her hand, how can I say you are dead? I am sad at this. I really wish to be dead. अबू हसन की बास सुनकर, नुज़त कहती है, खalif के पास जाकर पैसे कैसे मांगेंगे? अबू हसन कहता है, कि मैं एक बहाना बनाऊंगा, कि मैं बहुत बिमार हूँ, और तुम खalif के पास जाना. तो नुज़त कहती है, कि खalif के पास सीधा एक औरत कैसे जा सकती है? तो अबू हसन कहते हैं कि खलीव से खलीव से जब सब लोगों से मिल लेंगे तो उसके बाद तुम सीधा महारानी के पास जाना अबु हसन कहते हैं कि मेरे पास एक और आइडिया है क्यों ना मैं मरने का बहाना करूँ और तुम फिर महारानी के पास जाकर मेरे फ्यूनरल यानी मेरे अंतिम संस्कार के लिए पैसे मांगो अबु हसन, you are genius, you always give me a new idea, first I'll lie down and pretend to be dead, you go secretly to the princess and tell her that अबु हसन was suddenly attacked with the high fever and died, when you return you lie down and pretend to be dead and I'll go to the khalief, they rehearse their parts and go to princess and khalief at their turn दुज़त के ये बास सुनकर अबु हसन कहते हैं कि तुम बहुत समस्दार हो, बहुत बुद्धिमान हो, तुम मुझे हमेशन नए ideas देती हो, एक काम करते हैं सबसे पहले मैं मरने का नाटक करता हूँ, फिर तुम महारानी के पास जाना और कहना कि अबु हसन को अचानक से बहुत के बुखार आ गया और उसके मृत्ती हो गई, उसके बाद तुम आकर लेट जाना और मरने का नाटक करना, और मैं खलीब के पास जाकर यही बात कहूंगा, वे अपने पार्ट का rehearsal करते हैं और उसके बाद प्रिंसेज और खलीब के पास जाते हैं, अबु हसन, I played my part well The Khalif believed every word I said, here are a hundred pieces of gold for your, Nuzhat, I had to play my part, my gestures and tears told everything to the princess, I did not speak a word, she gave another hundred pieces of gold, Abu Hassan, two hundred pieces of gold, now enjoy, Nuzhat, but what when will happen if we are found out, noise of footsteps outside, oh, is it a messenger from the Khalif, Abu Hassan looks out the window, he makes his wife lie down and covers her With a shawl He will say, I will be watching my part, I will see him on my side, and he also gave me a hundred pieces of white wine, the devil can be killed, now have come to you, Nuzhat, I will say, what will happen if we were found out? पकड़े गए तभी उन्हें बाहर जो है खलीव के मैसेंजर यानि सिपाही की आवास सुनाई देती है जब अबु हसन खिड़की के बाहर देखते हैं तो खिड़की के बाहर खलीव का एक सिपाही खड़ा हुआ होता है तो अबु हसन जल्ली से नुजध यानि अपनी पत्नी का मूँ शौल से ढग कर उसे लिटा देते हैं मैसेंजर कहता है कि महल में खलीव और महरानी के बीच में बहुत बड़ा जगड़ा हो रहा है खलीव कहते हैं कि तुमारी वाइफ यानि नुजध की डैथ हो गई है और महरानी कहती है कि नहीं अबु हसन के मृत्यू हुई है उन्होंने एक शर्ट लगाई है कि जो जीतेगा उसे एक हजार सोने के सिक्के दिये जाएंगे तो मुझे यह देखकर वापस जाते खलीव को बताना है कि मृत्यू किसकी हुई है और यह कहकर जो मैसेंजर है जो सिपाई है वहाँ से चला जाता है मैसेंजर की जाने के बाद नुज़त कहती है कि यह हमने क्या कर डाला अब क्या होगा अबु हसन कहते हैं कि तुम चिंता मत करो जब तक कि मैं हूँ तब ही फिर से बाहर जो है एक औरती आवास सुनाई देती है अब इस बाद नुज़त बाहर देखती है तो महारानी की नौकरानी बाहर खड़ी हुई होती है तो अबु हसन कहता है कि तुम जल्दी से यहां आओ और मुझे इस चादर से मेरे मूँ ढग दो और नौकरानी को अंदर बुला लो तो नुज़त ऐसा ही करती है उसके बाद नौकरानी को अंदर बुलाती है तो नौकरानी कहती है कि सिपाही ने जाकर खलीव से कहा कि नुज़त की मृत्यू हो गई है अब मुझे महरानी ने भेजा है तो मैं जाकर यह बताऊंगी कि अबु हसन के मृत्यू हो गई है और यह कहकर जो नौकरानी है वहां से चली जाती है Now scene 3 In scene 3, Nuzad, I cannot really on your wits now We will have to admit our life before the Khalif Abu Hassan, we'll leave the city What is that? I hear the sound of trumpets and drums Abu looks out of the window Good God, the Khalif is coming himself and Princess Zubayda is with him Nuzad, oh we are finished, we shall be hanged for this The Khalif, Princess Zubayda, messengers, mates and others entered the room The Khalif, Abu Hassan, where are you? Zubayda, Nuzad, it is me, the princess, where are you? The Khalif, look, there are two bodies here, both of them are dead Zubayda, poor Nuzad, I believe her heart broke at seeing her husband dead Scene 3 में, Bچो Nuzad, Abu Hassan से कहती है कि अब बहुत हो गया, मुझे अब तुम पे भरोसा नहीं है हमें Khalif के आगे जाकर अपनी सच्चाई बता देनी चाहिए तो Abu Hassan कहते हैं कि हमें हम ये शेहरी छोड़ देते हैं तब ही बाहर से बहुती नगाडों की और ढोल की आवाज सुनाई देने लगती है जैसे अबु खिट के बाहर देखते हैं तो क्या है, Khalif, Princess Maharani, Zubayda, Naukrani और जो messenger, सिपाही आयत था और सारे के सारे उनके कमरे में आ जाते हैं Khalif, Abu Hassan को आवाज लगाते हैं कि तुम कहां हो Zubayda, जो Maharani है, वो नुजहत को आवाज देती है तब ही Khalif को वहाँ पर दो बोड़ी दिखाई देती है तो Khalif कहते हैं महarani से कि दोनों के मृत्यू हो गई है Zubayda कहती हैं कि बिचारी नुजहत, मैं जानती थी कि उसका दिल तूट गया है वे अपने हस्बिन की, अपने पती के मृत्यू नहीं देख सकती थी The Khalif, how can you say that? It was poor Abu Hassan's heart that broke at seeing his wife dead Zubayda, what do you say? My maid found Nuzhar tearing her eyes out in grief The Khalif, I don't understand it all I will give a thousand pieces of gold to anyone who can prove which one of them died first Zubayda, we will give one thousand pieces of gold to the person who proves you wrong Maharani Zubayda की बात सुटकर Khalif कहते हैं कि तुम ऐसे कैसे कह सकती हो ये बिचारा अबु हसन होगा जिसका की दिल तूट गया है अपनी पत्नी के मृत्यू देखकर Zubayda कहती है, नहीं ऐसा नहीं है मेरी नौकरानी खुद यहां पर आई थी और उसने नुज़द को रोते हुए देखा था Khalif कहते हैं कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है जो इस सच्चाई को सामने लाएगा उसे मैं हजार सोने के सिक्के दूँगा अबु जंप अप तभी अबु इतनी ही बास सुनकर अबु जो है कूत कर सामने आ जाता है अबु हसन It was me that died first Commander of the faithful and friend of the poor The Khalif May Allah save us Are you a ghost? Look that woman is awake too अबु हसन Your highness, we are not ghost and neither of us are dead It was our poverty that drove us to tell lie Put me into the prison for this But pardon my wife, she is innocent She is innocent No, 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 your highness, punish me for this Pardon my husband, he never meant any harm तभी अबु हसन कहते हैं कि महाराज ये मैं था जो पहले जिसके मृत्ति हुई थी Khalif कहते हैं Allah हमें बचाओ क्या तुम लोग भूत हो देखो वे औरत भी उठकर खड़ी हो गई अबु हसन कहते हैं नहीं महाराज ना तो हम भूत है और नहीं हमारी मृत्ति हुई है ये तो हमारी गरीबी थी जिसने हमें जूट बोले पर मजबूर कर दिया इसके लिए आप मुझे जेल में दाल दीजिए और मेरी पत्नी को शमा कर दीजिए तभी नुजध कहती है कि मुझे बहुत खुशी है कि तुम दोनों जिन्दा हो सजा की कोई जरूरत नहीं है मारानी जुबैदा भी खलीव के साथ बोलती है कि हां मुझे भी बहुत खुशी है और हमने जो शर्ट लगाई थी वो पैसे हम तुमें देते हैं तास अल पर तोदे थांक य।